मेरा नाम है दीप्तानु, आप सब देख रहे हो आप ही के चैनल diptanu shil को। दोस्तों आज के इस वीडियो पे मैं आप ही लोगों के द्वारा पूछे गए रिपीटेड एक क्वेश्चन को लिया हूं जिसका सोल्यूशन देने वाला हूं, और ये हर एक क्रिएटर के लिए हो सकता है बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव और बेनिफिशियल हो। तो दोस्तों बात करते हैं, अभी जो आप लोग देख रहे हो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने इस पेज को एज ए विजिटर करके रखा है ताकि आप लोगों को समझा पाऊँ। मतलब कोई भी बंदा अगर मेरे पेज पे आएगा तो उसको भी ऐसे ही दिखने के लिए मेरे पेज मिलेगा। यहाँ पे जो आप लोगों का क्वेश्चन आता है वो है कि सर आपने आपके पेज पे कैसे ये फॉलोइंग वाला ऑप्शन को लगाया है, ये बटन कैसे आ रहा है आपके पेज पे। हमारे पेज पे ये वाला बटन और उसके साथ ये वाला लाइक ऑप्शन दोनों एक साथ नहीं आता है। एक लाइक आता है नहीं तो फॉलो आता है, और किसी किसी का तो ऐसा भी कहना है कि फॉलो लाइक दोनों ही नहीं आ रहा है, दूसरा और बटन आ रहा है। आपने कैसे इसको सेटअप किया है? क्योंकि एक पेज को ग्रो करने के लिए फॉलोअर और लाइक का होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि लोग जब फर्स्ट लुक में कोई भी पेज को पसंद करते हैं तो उसको फॉलो करते हैं और फिर लाइक करते हैं। अगर ये दो ऑप्शन आप ऑप्टिमाइज करके नहीं रखोगे तो आपके जो व्यूअर है, आपके जो ऑडियंस है, उन लोगों को देखने के लिए नहीं मिलेगा, तो वो लोग ये सेटिंग नहीं कर पाएगा। तो आज के इस वीडियो पे मैं बारीकी से समझाने वाला हूँ कि आप लोग कैसे आपके एक पेज पे दोनों ही बटन को एक साथ रखोगे, लाइक फॉलो दोनों ही एक साथ रहेगा। तो उसके लिए मैं चला आता हूँ नॉर्मल पेज एक्सेस पे। तो ये मेरा पेज रहा आप लोगों के सामने। तो आपको जो करना है, आप मोबाइल यूज़र ही हो या फिर डेस्कटॉप लैपटॉप यूज़र ही हो, आपको घूम फिर के आना है पेज के सेटिंग वाला पार्ट पे। तो यहाँ पे नीचे देख सकते हो सेटिंग वाला पार्ट लेफ्ट साइड पे, तो इस पे आपको करना है क्लिक। जैसे ही क्लिक करोगे दोस्तों तो आपके सामने कुछ इस तरीके का ऑप्शन आएगा, जहां से आपको चूज करना है टेम्पलेट एंड टैब वाला ऑप्शन। याद रखना दोस्तों यही ऑप्शन है। तो इस पे आपको करना है क्लिक। मैंने क्लिक किया, जैसे ही क्लिक करूंगा तो यहाँ पे शो होगा current tab, current tab and current template, दोनों ही एक साथ आप देख सकते हो। ये अभी टैब है जो टैब हमने करंटली सिलेक्ट करके रखे हैं, और ये है वो टेम्पलेट। तो हमें ऐसा लाने के लिए, मतलब फॉलोइंग और लाइक ऐसा लाने के लिए हमें जो करना है वो है यहाँ पे एडिट पे जाके आपको करना है क्लिक। जैसे ही क्लिक करोगे आपके सामने डिफरेंट डिफरेंट तरीके का टेम्पलेट रहेगा। जैसे कि सबसे ऊपर वीडियो पेज टेम्पलेट है, उसके बाद बिजनेस, वेन्यू, नॉन प्रॉफिट, बहुत सारे टेम्पलेट है। तो आपका कौन सा फिट बैठता है उस हिसाब से आपको टेम्पलेट चूज करना है। मगर मेरा सजेशन क्रिएटर लोगों के लिए हमेशा रहता है कि आप लोग वीडियो पेज टेम्पलेट को सिलेक्ट करो, क्योंकि यही टेम्पलेट आपको मैक्सिमम बेनिफिट देगा आज के डेट पे।
तो ये अगर सिलेक्ट रहेगा, जैसे कि मेरे केस पे मैंने इसी टेम्पलेट को सिलेक्ट करके रखा है और इसी के वजह से आपको यहाँ पे फॉलो और लाइक ऑप्शन शो हो रहा है। बाकी लोगों के केस पे जिन लोगों को शो नहीं होता है वो इसलिए नहीं होता है क्योंकि यहाँ पे जो टेम्पलेट सिलेक्शन है बाकी लोग कोई दूसरा दूसरा करके रखते हैं। जैसे कि से फॉर एग्जांपल मैं ये वाला चूज कर लेता हूँ अभी आप लोगों को दिखाने के लिए। मैंने चूज किया, अब अप्लाई टेम्पलेट पे क्लिक करूंगा तो मेरा टेम्पलेट अभी चेंज हो चुका है। तो अभी मैंने पब्लिक फिगर वाला आ, सिलेक्ट कर लिया है। तो अब यहाँ पे आऊँगा और इसको रिफ्रेश करूंगा तो आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा ये फॉलोइंग वाला ऑप्शन जो है वो हट जाएगा क्योंकि दूसरा टेम्पलेट सिलेक्ट हुआ हुआ है। तो आप लोगों को समझना है सबसे पहले कि आपको कौन सा टेम्पलेट ज़रूरी है। आप देखो यहाँ पे रिफ्रेश किया तो यहाँ पे अभी दूसरा ही बटन कुछ आ रहा है जो कि मेरे फायदे का नहीं है। लर्न मोर बटन आ रहा है और उसके साथ लाइक है, मगर जो फॉलोइंग वाला बटन है वो गायब हो चुका है। अब अगर हम जाके इस टेम्पलेट को एडिट करें और यहाँ पे हम चूज कर ले फिर से हमारा जो वीडियो वाला टेम्पलेट जो मैंने आपको बोला वो अगर आप लोग सिलेक्ट कर लोगे, जैसे कि मैंने अभी अप्लाई टेम्पलेट पे क्लिक कर दिया, जैसे ही क्लिक करूंगा यहाँ पे सिलेक्ट हो जाता है। यहाँ पे देख सकते हो वीडियो वाला पेज आ गया। अब जाके अगर इसी पेज को एज ए व्यूअर में रिफ्रेश करूंगा तो आप देखना फिर से जो फॉलोइंग वाला बटन है यहाँ पे आ जाएगा और लाइक तो पहले से ही था और अभी भी रहेगा। तो दोस्तों ये आज जो मैंने सेटिंग आप लोगों को सिखाया ये ज़रूर आप लोग इंप्लीमेंट करो। यहाँ पे आप देख सकते हो फॉलोइंग वाला आ गया है, लाइक भी है साथ में। तो ये अगर रहेगा तो ज़्यादा चांसेस होगा आपके पेज को लोग ज़्यादा फॉलो करें, क्योंकि फॉलो वाला बटन अप फ्रंट लोगों को अच्छे से दिखने के लिए मिलेगा। बहुत सारे लोगों के पेज सेटिंग पे फॉलो एंड लाइक का ऑप्शन नहीं रहता है, मगर व्यू आने के बाद भी उन लोगों के पेज पे फॉलोअर नहीं बढ़ते हैं। ये भी एक रीज़न होता है। तो आशा करूंगा आज के इस वीडियो से मैंने आप लोगों को सिखा दिया टेम्पलेट एंड टैब वाला पार्ट पे जाके आपको जो है वो सेटिंग को करना है। अगर वीडियो पसंद आया है दबा के लाइक कर देना। कोई भी दोस्त मेरे चैनल पर नए नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को दबा लेना ताकि ऐसे वीडियो आने वाले टाइम पे सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। आज के इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, तब तक आप लोग खुश रहो, आबाद रहो और मम्मी पापा का नाम करो दोस्तों। बाय।